अगर आप शेर मार्केटी सभी अपडेट्स पाना चाहते तो आप मेरे चनल को सब्सक्राइब करके चल सकते हैं तो फ्रेंड्स आज मैं आपको दस ऐसी शेर के बारे में बताने जा रहा हूं जिनको आप अपने पॉर्टफोलियो में हर महीने खरीद कर चल सकते हैं अपने अपने इस सेग्मेंट के अंदर मार्केट लीडिंग और यह जो कंपनी जा दोस्तों इसका भी अच्छे फंडमेंटल्स वहाइब करने की कोई वीजूद ने काफी अच्छे इसको चूज किया है तो इंफोसिस का बार में आपको बताना है चोंगो दोस्ति मार्केट लीडर्स के अंदर आती है और अगर इसका पास्ट रिकॉर्ड देखोगे तो इंफोसिस इन्हें सारी आइटी कंपनी इसके अगर हम कंपेर करें तो काफी अच्छा ग्रोथ रेट इ इंफोसिस ने लगबग 18% के बहुती शांदार रिटरंस निकालके दिये हैं जिसमें अभी हमें थोड़ा सा क्रेक्शन में जुरूर देखने को मिल रहा है दोस्तों अगर फंडमेंटल्स की बात करें तो आप देख सकते हैं कि FIA के पास लगबग 33% का स्टेक देखने को मि देखने को मिलते हैं तो दोस्तों अगर मैं इसके फाइनिशल्स आपको दिखा हूं तो फाइनिशल्स आप देख सकते हूं मैं लगातार बढ़ते वहीं देखने को मिल रहे हैं तो चलिए दोस्तों मैं बैंकिंग सेक्टर देखने को मिल रहे हैं जो कि मैंने बैंकिंग सेक रूंगा यह कहीं कही साल दोस्तों कॉंसेंट कॉंसेंट करतावा देखने को मिल जाता लेकिन जब यह भागता तो काफी अच्छी 잘못 सह rotation करता वह देखने को मिलता तो फौढ़ से फौण सो फंद्रांसों सकते हैं हमें FIs का इस पास लगवग 35% का स्टेक देखने को मिलता है वही mutual fund के पास हमें 16% और promoter के कोई भी शेर में गिर भी देखने को नहीं मिल रहा है और market cap की बात को तो सबसे बड़ी market cap वाली कंपनी है दोस्तों banks के अंदर लगवग 7,44,000 क्रोट की market cap वाली कंपनी है वहीं दोस्तों आप इनके financials देख सकते हो financials हमें लगातार बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं इनके revenues और profits आपके सामने है profits के अंदर भी हमें लगातार growth होती हुए देखने को देखने को भी मिल रहा है तो Asian paints भी दोस्तों काफी अच्छी कंपनी है पेंट सेक्टर में अगर वर्ल रेंकिंग की बात पर यह यह कंपनी वर्ल रेंकिंग 9 देंग पर आते और काफी अच्छी कंपनी है दोस्तों और अगर इंडिया के अंदर बात एरोड एशिया के अंदर भी नंबर वन पर देखने को मिलती है तो चलिए दोस्तों एक बर ही हम इसके हम फंडामेंटल देख लेते हैं तो फंडमेंटल सी बात करें तो लगव 2,86,000 क्रोड की मार्केट के अपली कंपनी देखने को मिलती है और यहाँ पर देखने को मिलता है काफी अच्छे देखने को मिल रही है और प्रमोटर की लगवग 4% की होल्डिंग सामें गिरवी देखने को मिलती है लेकिन दोस्तों यह सेग्मेंट में काम करती है तो वहाँ पर इनको लोंस तो गहरा लेने पड़ते हैं और रो मेट्रियल्स थोड़ा सा यह बल्क में बाय करके चलती है इन लगाता है वेन्यू ग्रोफ करता है देखने को मिलती है तो चली दोस्तों इसकी नेक्स्ट कंपणी तरफ चलते हैं जो कि रिटेल सेग्मेंट के अंदर मैंने चूज किया है डी मार्ट को तो डी मार्ट का चार्ट मैं आपके सामने रख देता हूं दोस्तों डी मार्ट अब यहां से भी नीचे जाए दोस्तो तो आप एक दो quantity इसकी बाय करके चल सकते हैं और आप देखो इसमें लगातार जब यह उपर जाता तो लगातार हमें इसमें काफी अच्छी अपवर टेंट्स देखने को मिल जाते हैं तो डीमार्ट का मैं पताना हो कि दोस्तो रिटेल सेगमेंट के अंदर काम करती है और इनके पास जतना MarketSp literal के अंदर किसी के पास भी नहीं है दोस्तो इंका बिजनस मोडल काफी अच्छा है काम करने का तरीका और इनका बिजनस मोट है कह सकते हम यह जो भी मतलब जहां पर भी अपने वह आउटलेट्स कोलती है इनकी कोशिश यही रहती है कि यह पहलों उसको परचेस करें और इनको रेंट्स हो गहारा काभी दोस्तों जो अपरेटि सब्सक्राइब कोई राशन नहीं देखने को मिलेगा काफी अच्छे तरीके से इस चीज में काम करता है तो दोस्तों अगर हम इनके फाइनिशेल्स देखें तो आप देख सकते हो प्रमोटर की कोई बोल्डिंग में प्लेज देखने को नहीं मिलती है और फाइस के पास अगर हम इनके फाइनिशेल्स देखें दोस्तों तो आप देख सकते हैं कोविट के टाइम पर बस थोड़ा सामें कॉंस्टेंट देखने को मिल रही ती और जैसे कि अब कोविट खदम हो चुका है तो हमें सेम ग्रोथ आने वाले समय में देखने को मिल सकती है तो चलिए द इसने काफी अच्छे रिटन्स निकाल के लिए लगभग 36% के और अगभी देखे तो लगभग हमें 2400 के आसपास ट्रेड होता हुआ भी देखने को मिलता है वहीं दोस्तों चलिए अब हम इनके फंडामेंटल्स देख रहता है फंडामेंटल्स बात करें तो एफाइस के प अगर अब भी 2019 से 21 तक देखे तो थोड़ा सा कम ग्रोथ होती ही देखने को मिल रही है रिजन भी इनकी रोव मेटिर्स की कोश्ट जैसे कि अब बढ़ चुके तो उनका इंपक्त हमें अब इस समय में देखने को मिलेगा तो चलिए दोस्तों मैंने लिश्ट के नेक्स कंप इसको अब तो यह अच्छा समय होगा इसको अक्यूमिलेट करने का और इसका ओल्ट तेखने को मिलाता मासले अभी हमें 1000 पॉंट्स की करेक्शन में देखने को मिल रहा है तो दोस्तों चलिए हम अब हम इसके फंडामेंटल देख लेते तो और एफाइस की बात के रहता है इसके पास इसका अंदर 18 परसंट का स्टेक देखने को मिलता है और म्यूचल फंड के पास लगवर 13 परसंट का वहीं प्रमोटर का कोई भी शेर हमें ऐसे प्लेज नहीं देखने को मिलता है वहीं मार्केट के बात करें तो दोस्तों मार्केट क्या आप देख सकते हैं यह सकते हो दोस्तों और ऑपने तो स्ट नेक्स कंपनी के तरफ चलते है जो कि यह mileage हो तो डिलाकस में आपको दिखाने जाभू अगर अगर एक साल की बात करते हैं एक साल में अपने इंवेस्टर लगगो 25% के रिटरन से निकालकर दिये हैं अगर अभी भी अपने ओल्टाइम हाई से हमें थोड़ा सा क्रेक्शन में देखने को मिल रहा है लगभग 1100 के आसपास अभी हमें ट्रेड होता हूं देखने को मिल रह यहीं घ्राटेथाकि वार्माटर का किस्ट H सकते हैं इसने इस ने लगबक 40 पर संस्ट का रिटेन निकालकटिया है और इसके all time high की बात को 3000 के आसपास हमें all time high देखने को मिलाता है वहाँ से अभी यह काफी अच्छी क्रेक्शन के अंदर देखने को मिल रहा है लगबग 2300-2300 की रेंज में देखने को मिलता है तो दोस्तों यह भी एक अच्छी कंपनी अपने portfolio में add करने के लिए अगर इसके fundamentals की बात तो fundamentals आप देख सकते हो लगबग 30,000 क्रोड की market cap वाली कंपनी और FI इसके पास लगबग 8% का stake देखने को मिल जाता है वही mutual fund के पास भी दोस्तों हमें इसमें लगबग 6% का stake देखने को मिलता है और दोस्तों promoter का कोई भी share हमें pledge देखने को नहीं मिल र देखने को मिलें लेकिन profits के अंदर सेम हमें growth continues देखने को मिल रही है तो चलिए दोस्तों हम पने लिष्ट की next company की तरफ चलते हैं जो की है CDSL तो CDSL का chart मैं आपको दिखा देता हूं तो CDSL का chart आप देख सकते हैं अगर एक साल की बात करें तो यह company लगाता और हमें growth करती हुँ देखने को मिल जाती है और जहां पर सारे share अभी हमें correction में देखने को मिल रहे हैं यह हमें बहुत ही कम correction के अंदर देखने को मिल रही है ल CDSL के अंदर देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों इनके अंदर दोई कंपनी दोई कंपनी जाए एक CDSL और NSDL जो depository का काम करती है लेकिन सबसे आधा market share में बताना चाहूंगा हमें CDSL के पास देखने को मिलता है तो दोस्तों एक पर हम इसके fundamentals देख रहता है fundamentals देख लिए 14- 50% की mutual fund holdings देखने को मिलते हैं promoter के पास दोस्तों कोई भी share हमें इसका pledge देखने को नहीं मिलता है अगर हम इसके financials की बात करें तो आप देख सकते हैं कैसे कितनी शांदर growth हाती देखने को मिलें के revenues में और profits भी दोस्तों देखो 2020 में हमें सीधा double होते वे देखने को मिले है है और हमारी लिस्ट की दोस्तों अब next company है वह है दोस्तों रिलेंस तो रिलेंस का चार्ट मैं आपको दिखाना चाहूंगा रिलेंस का चार्ट आपके सामने आप देख सकते हैं रिलेंस में अगर एक साल की बात करते हैं एक साल में लगबग 44-45% के बहुत बढ़ी है return निक काम करते हैं इसके काफी सारे हमें product portfolio देखने को मिल जाते हैं like retail के अंदर oil and gas के अंदर और telecom के अंदर और media के अंदर तो काफी सारे segments में काम करते हो market leading और काफी अच्छी growth देने वाली company है तो यह भी दोस्तों रहे रहे गी आप हर मैंने रिलाइंस के अंदर एक-दू quantities buy करके चल सकते है as per your budget तो दोस्तों अब हम इसके फंडामेंटल्स देख रहता है फंडामेंटल्स से बात है तो लगबग 17 लाक 18 लाक करोड की market cap वाली company देखने को मिलती है और फाइस इसमें लगबग 25% का stake buy किया हुग है तो फाइस holding भी काफी decent देखने को मिलती है और mutual fund की बात करें लगब 5% का stake हमें mutual funds के बात पास देखने को मिलता है और इनकी कोई भी holdings दोस्तों हमें ऐसे pledge देखने को नहीं मिलती है मतलब कोई भी शेर इनका गिर भी नहीं है वहीं अगर हम इनके financial स्ट्रेंड की बात करें तो फैनिशल स्ट्रेंड थोड़ा सा इनका जैसे कि मैंने बताया को प्रोड़क्त प्रोट्फलियो काफी डैवर्स्ट है तो उस विजह से हमें थोड़ा सा करते हैं देखने को मिल रहे थे इनके profits के अंदर में कोई भी कम आती हुए नहीं देखने को मिल रहे हैं तो दोस्तों यह अच्छी कंपनी होगी अगर आप इसको हर महीने अपने पॉर्टफॉलियो में आट करके चलते हैं तो तो दोस्तों यह थे मेरी लिश्ट के 10 जिनको आप हर महीने बाय करके चल सकते हैं इनमें साइपी करके चल सकते हैं तो इनमें कोई भी दिक्कत नहीं है दोस्तों सारे की सारी मार्केट लेडिंग कमपनी से हैं और आपको अगर आप कम से कम इसको आने वाले 5-10 सालों के लिए होड़ कर तो काफी अच्छी वेल्थ बना क जरूर करें और आप कमेंट करके मिले को बताएं आपके पास यह शेर है या नहीं थैंक यू दोस्तों